हेलो फ्रेंड स्वागत है मेरे मिया व्लोग में तो आज मैं और भाई और पापा हम लोग तीनों जाने वाले हैं पंडाल देखे लिए तो मैं फटाफर रेड़ी हो जाती हूँ उसके बाद मैं आपको बताती हूँ जो मैं कहां जाओंगी और कौन सा पंडाल दिखाने वाली इस वीडियो में आप देखने वाले हैं तो आप वीडियो में बने रहे हैं देख सकते हैं मैं रेडी हो गई हूँ तो अभी मैं भाई और पापा हम भी निकलने वाले हैं तो देख सकते हैं फ्रेंड कीता अंधिरा हो गया है तो अभी हम लोग आदितबूर का मलखान सिंह का पंडाल देखने जा रहे हैं तो आप लोग देख सकते हैं वो बुद्ध जी का स्टैचू है और कितना सुन्दर लग रहा और देखिए अंदर में मा का मूर्टी कितना जादा साइन कर रहा और कितना जादा सुन्दर लग रहा और साइट में यह सब डेकोरेट किया गया है तो देख सकते हैं इधर में भाई और पापा हम लोग तिनों इधर खड़े हैं तो आज इतना ज्यादा भीड नहीं है और बाहर में जो दुकान का सब हो भी लगा नहीं है तो कल से लगना स्टार्ट हो जाएगा तो अस्टमी से बहुत ज्यादा भीड़ हो जाएगा और यहाँ पे चलना भी पुरा लाइन लग जाएगा चलना भी मुश्किल हो जाएगा और देख सकते हैं यह मूर्ती है वहाँ का आदितपूर का मलखान सिंग का उदर यह पंडाल है और यह मूर्ती है तो फ्रेंज देखिए मैं और भाई हम लोग दोनों आ गये हैं यहाँ पे पंडाल के लिए तो यह आदितपूर का पंडाल है तो अब देखी सकते हैं जो कितना सुंदर लग रहा है तो अभी धूमना हो जिया है अब हम लोग दूसरा जगा जाएंगे तो देखिए यह दूसरा जगा का पंडाल है यह भी आदितपूर का ही है लेकिन धूसरा जगा बना हुआ है और देख सकते हैं बहुत गाना बजरा जो जो से इसलिए मैं साउन्ड ओफ कर दी हूं तो देखिये अब मैं अंदर के तरफ जाके आपको दिखाती हूँ इस तरह से ये पंडल बनाया गया है और इधर का मुर्टी अभी आया नहीं है तो देख सकते हैं अब जूमर देखिये उहाँ लगाया है अब अभी हम लोग यहां से निकलने वाले हैं तो गाना बज रहा है इसलिए साउंड ओफ रखना पड़ा तो देखिए यह तीसरा पंडाल है और मेरे को सबसे ज़्यादा यही वाला पंडाल लगा तो यह गिटार जैसा बनाया किया है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है अब मैं इसका अंदर जाओंगी और इसका अंदर का डेकोरेट जो भी किया गिया है वो मैं आपको दिखाओंगी तो मेरे को सबसे बेश्य तो यही लगा तो अब देखिए पापा यहां खड़े है और पापा ने में दिए एक बड़ा सा गिटार खाय रहा है तो अब देख सकते हैं यह वो मिटार है तो क्या बोलना चाहेंगे तो दुर्गा पुजा का पंडाल बनाया गया है गिटार का रूप दिया गया है तो कैसा लग रहा है अब देख सकते हैं मैं अंदर से आपको दिखाती हूँ जे हमें पुजगानी के त्यानी के लिए हमारे कला कार पुज़ों तयार हो रहे हैं तब तक जो तयार है मैं के लिए तो यहां पे देखिए स्टेच में गाना गाया जा रहा है तो मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ इदर कैसे इन लोग गाना गारे है तो यहां पे अभी हम लोग चॉमिन और रॉल पैक करके घर ले जाएंगे तो फ्रेंट्स अभी मैं घर आ गई हूँ आई होप आपको मेंसाथ घुम के मजाया होगा और आप सोच रहोंगे जो इतना ज्यादा भीड नहीं है जमस्वत पूर्विल के लोग कहां चले गए तो ऐसा कुछ नहीं है आज के दिन इतना भीड नहीं होता और दो दिन अभी भीड नहीं होगा क्योंकि अभी तो स्टाट आप लोग आपको मेंसाथ घुम के मजा आया होगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक से श्ट्राइब और कमेंट करना मत भूलेगा और आप लोग भी जल्दी जमस्वत पूर्व के बाहर हैं और या पिर जमस्वत पूर्व के रहने वारे तो घु और फ्रेंड्स हम लोग जहां गये तो तीन जगा बिष्टू आदितपूर का तीन पंडाल था जो मैं आपको दिखा दी हूँ तो यह तीनों है और जो मलखान सुनका पंडाल था तो वहां बहुत ज़्यादा भीड होने वाला इसलिए मैं आज चलीगे तो आज उतना आप लोग भी जलूर आयेगा और यहां पर घूमियेगा बहुत ही अच्छा बना हुआ है आज इस वार बहुत ही अच्छा बनाया है बहुत अच्छा लगा